आप लोग हॉकी विश्व कप के बारे में सुनते होंगे, अभी इसलिए सुन रहे हैं क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा हॉकी विश्व कप 2023 का 15वां संस्करण उड़ीसा में आयोजित किया जाएगा और 13 से 29 जनवरी तक ये खेला जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग एक बार उड़ीसा चलिएगा। उड़ीसा को देखेंगे तो आप लोग देखेंगे कि ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप लोगों को उड़ीसा दिखाई दे रहा है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। इसकी सीमा आप देखें पश्चिम बंगाल से लगती है, झारखंड से लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है और आंध्र प्रदेश से लगती है। और यहाँ विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में 21 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं और एक लाख पचपन हज़ार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर साहब हैं वो हॉकी को बोल हॉकी को काफ़ी मदद करते हैं, हॉकी के खिलाड़ियों को काफ़ी मदद करते हैं। जब आप देखेंगे हॉकी के खिलाड़ी आर्थिक स्थिति से जूझ रहे थे तब उन्हीं के द्वारा मदद भी की गई थी। तो अभी आप देखेंगे कि पुरुषों के हॉकी विश्व कप 2023 से पहले उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने राउर राउरकेला के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम में से एक बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किया है। अब आप लोग कहोगे कि बिरसा मुंडा कौन है, तो आपको बता दूं कि आदिवासियों में, जनजातियों में बिरसा बिरसा मुंडा को भगवान माना जाता है, वो लोग भगवान मानते हैं। और इनका जन्म आप देखेंगे कि 15 नवंबर 1875 में ये बंगाल प्रेसिडेंसी लोहरदगा जिला में हुआ था, अब खूंटी झारखंड में पड़ता है। 9 जून सन 1900 में रांची जेल में, जो झारखंड में पड़ती है, वहां इनकी डेथ हो गई थी। और आप देखेंगे कि एक भारतीय आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी मुंडा जनजाति के लोक नायक थे। उन्होंने ब्रिटिश राज के दौरान 19वीं शताब्दी के अंत में बंगाल प्रेसिडेंसी, अब झारखंड में पैदा हुए एक आदिवासी धार्मिक और सहस्त्रवादी सहस्ताब्दी आंदोलन का नेतृत्व किया था। ये आप लोग याद रखिएगा। और अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा हॉकी विश्व कप 2023 के 15वें संस्करण का आयोजन उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में 13 से 29 जनवरी तक किया जाएगा। हॉकी विश्व कप की बात करें तो इसकी कल्पना भारत और पाकिस्तान द्वारा संयुक्त रूप से ओलंपिक से अलग प्रमुख एकमात्र हॉकी प्रतियोगिता के रूप में की गई थी और वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में इसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा स्वीकृत किया गया था, लेकिन भारत में इसका आयोजन तेरह वर्षों बाद वर्ष उन्नीस सौ बयासी में किया गया था और इससे पूर्व इसके चार संस्करणों का आयोजन भारत से बाहर किया जा चुका है। उन्नीस सौ इकहत्तर में इसका पहला संस्करण पाकिस्तान को आवंटित किया गया था, किंतु राजनीतिक और सुरक्षा मुद्दों के कारण इसे स्पेन में स्थानांतरित कर दिया गया था। पाकिस्तान की हालत आप लोग जानते हैं।
जबकि भारत को इस खेल की वर्ष 1975 में मेजबानी करनी थी, लेकिन शासन के मुद्दों के चलते इसे मलेशिया स्थानांतरित कर दिया गया था। और 1982 से ओलंपिक चक्र को दो भागों में विभाजित करते हुए टूर्नामेंट को हर चार साल में आयोजित किया जाता है। और जबकि शुरुआत शुरुआती संस्करण हर दो साल में आयोजित किए जाते थे। और ओलंपिक भी तो आप देखते हैं कि हर चार साल में एक बार होते हैं। 1971 में स्पेन को हराकर पाकिस्तान विश्व कप का विजेता बना था। तो हमारा जो पड़ोसी पाकिस्तान है ना, ये विश्व कप विजेता भी है। स्पेन को हराया था 1971 में। पिछला विश्व कप hockey वर्ष 2018 में खेला गया था और जहाँ नीदरलैंड को हराकर बेल्जियम विजेता बना था, बेल्जियम ने जीता था। और भारत में आप देखेंगे कि कब इसका आयोजन किया गया था, 1982 में पहली बार, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय hockey संघ की बात करें, महासंघ की, तो इसे 1900 आप देखेंगे कि 1924 में स्थापित की स्थापित एफआईएच फी, फील्ड hockey के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट विशेष रूप से विश्व कप के लिए उत्तरदायी है। इसका हेडक्वार्टर लुसाने लोसने स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। एफआईएच को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति द्वारा विश्व भर में hockey के लिए एकमात्र शासी निकाय की मान्यता प्राप्त है। तो इस तरह के खेल होते हैं ना, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी रख लिया करिएगा। और चलिए दुआ करिए कि हमारा भारत भी जीत जाए। हमारा पड़ोसी पाकिस्तान तो जीत ही गया एक बार, hockey विजेता है ही।